परिचाeten सीधा और सामाने मतलब यही है। उन्हें स्थाई बदलाओ के तौर पर जाना जाता है। उधार रनार्थ कागस के जलने पर कार्बन का बनना। जब कागस जला दिया जाता है तो कार्बन के कर्ण राख बन जाते हैं। इनको दोबारा से कागज नहीं बनाये जा सकता। इस तरह ये स्थाई रासाइनिक परिवर्तन है। उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। रासाइनिक परिवर्तन को पहचानना, रासाइनिक प्रतिक्रिया के समीकरण लिखना, रासाइनिक परिवर्तन को वर्गी क्रिक करना, विभिन तरह के रासाइनिक प्रतिक्रियाओं के उधारणों की सूची बनाना, रासाइनिक अभिक्रियाएं ऐसे पदार्थ जो रासायनिक प्रतिक्रिया में भाग लेते हैं उन्हें अभिक्रिया यानी रियक्टेंट्स कहा जाता है जो नए पदार्थ बनाते हैं उन्हें उत्पात कहा जाता है लोहा और सल्फर रियक्टेंट्स हैं और आइरन सल्फाइड उत्पात है जब चीनी को गरम किया जाता है, तो वो जल जाती है, चीनी में पानी के अणू कारबन छोड़ जाते हैं. रासायनिक समीकरण लिखना रासाइनिक अभिक्रिया में रियक्टेंट्स एक या अधिक एक साथ प्रतिक्रिया करते हैं और एक नया यौकिक बनता है जिसे उत्पात कहते हैं उधारन, Aluminium Oxide को Dilute Sulfuric Acid के साथ मिलाएं, जो Aluminium Sulfate और पानी के रूप में हो, इस अभिक्रिया को इस प्रकार से लिखा जा सकता है, Aluminium Oxide Dilute Sulfuric Acid के साथ अभिक्रिया करके Aluminium Sulfate और पानी बनाता है, रासाइनिक समीकरन लिखने के लिए निमनलिखित तरीके अपनाए जाते हैं, अभिकारकों के प्रतीक और सूत्रों को पहले बाई और लिखा जाता है, यदि एक से ज्यादा उत्पाद हों तो उनके बीच योग, धन, चिन लगा कर उने अलग-अलग दर्शाते हैं, अलियूमिलियम आकसाइट और डाईल्यूट सल्फियूरिक एसिट को इस तरह लिखते हैं, तीर का सिरा उत्पाद की ओर होता है, जो उत्पाद के रूप में अभी क्रिया होने को दर्शाता है, प्रतीक और सूत्र योगिकों के गठन यानि उत्पाद को तीर के निशान के बाद दाई ओर लिखते हैं, और ये दर्शाता है कि इसका गठन हुआ है, यहाँ पर एक योग धन चिन भी दो योगिकों के बीच अलग-अलग जगों पर लगाया जाता है। इस नियम के अनुसार द्रवेमान का निर्मान नहीं किया जा सकता है, और ना ही रासायनिक अभिक्रिया में नश्ट किया जा सकता है। उसे संतुलित समीकरण के रूप में जाना जाता है। संतुलित समीकरण उप्रोक्त समीकरण एक असंतुलित समीकरण है। इसमें सल्फर का सिर्फ एक परमानु है जो अभिक्रिया की ओर है। जबकि उत्पात की ओर सल्फर के तीन परमानु है। अब यहां अभिकारण की ओर छे हाइडोजन के परमानु हैं और उत्पात की ओर सिर्फ दो हाइडोजन परमानु है। उप्रोक्त समीकरण में H2O अणुओं को तीन से गुणा करते हैं। समीकरण दो अब बनता है इसमें। अब समीकरण में आक्सीजन परमानु 15 हैं जो अभिकारक और उत्पात की ओर हैं। इसलिए अंतिम समीकरण संतुलित है। रासाइनिक अभिक्रियाओं के प्रकार तत्वों और योगिकों के मिश्रन से कई तरह के पदार्थ बनते हैं। लाखों योगिक, तत्वों या योगिकों की रासाइनिक अभिक्रियाओं से बनते हैं। रासायनिक अभिक्रियाओं में तापमान, दबाव, प्रकाश की उपस्थिती, आधी के रूप में विभिन परिस्थितियों की आविशक्ता होती है। रासायनी कभिक्रियाएं कई प्रकार की प्रणालियों में घटित होती हैं, जैसे की मानव शरीर, पौधे, उद्योग, प्रकृती, आदी. रासायनिक अभिक्रियाओं के चार प्रकार होते हैं, जो कि इस प्रकार हैं, संयोजन अभिक्रिया, अबघटन अभिक्रिया, विस्थापन अभिक्रिया, दुई विस्थापन अभिक्रिया सन्योजन अभिक्रिया कुछ अभिक्रियाओं में नया द्रवे मूल तत्व में मिलाया जाता है और तत्व द्रव में मिल जाता है। इस तरह की अभिक्रिया को सन्योजन या संशलेशन अभिक्रिया कहते हैं। संयोजन अभिक्रियाएं वो होती हैं जिनमें एक तत्व किसी दूसरे के साथ अभिक्रिया करके एक योगिक बनाता है। ऐसी अभिक्रियाओं को संशलेशन अभिक्रियाएं भी कहते हैं। उधारनार्थ हाइड्रोजन को आक्सीजन से मिलाने पर पानी बनता है। संयोजन अभिक्रियाएं एक मैगनीशियम रिबन लें और उस पर लौकी गर्मी दें इसके जलने से चमदार सफेद रोशनी निकलती है मैगनीशियम रिबन सफेद पाउडर में बदल जाता है पाउडर में थोड़ा पानी मिलाएं और लाल लिटमस पर एक ड्रॉप रखें लाल लिटमस नीला हो जाता है ऐसा संयोजन अभिक्रिया से होता है आक्सीजन हवा में मैगनीशियम के साथ मिलकर सफेद पाउडर मैगनीशियम ऑकसाइट MGO बनाती है मैगनीशियम ऑकसाइट पानी के साथ मिलकर मैगनीशियम हाइडर ऑकसाइट बनाता है इसमें लाल लिटमस नीला हो जाता है अब घटन अभिक्रियाएं अब घटन अभिक्रियाएं वे होती हैं जिनमें एक योगिक सरल योगिकों में तूट जाता है उधारणार्थ गर्म करने पर केलशियम कार्बोनेट से केलशियम ऑकसाइट और कार्बन डायोकसाइट बनता है पानी का अभिक्रियाएं जब इसे बिजली से गुजारा जाता है तो ये हाइटोजन और ऑक्सीजन देता है अब घटन अभिक्रियाएं संगे मरमर का एक टुकड़ा लें, इसे चिम्टे से पकड़ें कुछ समय के लिए इस पर आग की गर्मी दें इसे ठंडा होने दें इसे पानी में डाल दें, फिर इसमें लाल लिटमस डालें इस तरह लाल लिटमस नीले रंग में बदल जाता है केल्शियम कार्बोनेट यानि संगे मरमर अब घटित होकर केल्शियम आकसाइट और कार्बन डायोकसाइट बन जाता है केल्शियम आउकसाइट के बनने पर पानी के साथ अभी क्रिया होती है जो उप्रोक्त हल देता है जिसमें लाल लिटमस नीले रंग में बदल जाता है एक टेस्ट ट्यूब में 0.5 ग्राम जिंक कार्बोनेट लें टेस्ट ट्यूब को एक काग और एक डिलीवरी ट्यूब में फिट करें लाव से उसमें उश्मदें इससे एक रंग हीन गैस बाहर निकलती है इस गैस को नीबू पानी से गुजारते हैं तो ये दूदिया हो जाता है जिंक कार्बोनेट को गर्म करने से ये अब घटित होकर कारबन डायोकसाइट गैस और जिंक अखसाइट बनाता है कारबन डायोकसाइट नीबू पानी को दूदिया कर देती है एक चाहन डिश में 1.09 ग्राम फेरस सलफेट लेकर गर्म करें तेज गर्म करने पर फेरस सल्फेट का रंग हरे से बदल कर भूरा हो जाता है एक टीखी महगदार गैस भी इससे बाहर निकलती है ऐसा फेरस सल्फेट के अब घटन की वजह से होता है जो ब्राउन फेरिक ऑकसाइड और SO2 और SO3 जैसी तीखी महगदार वाली गैस निकलती है विस्थापन अभिक्रियाएं एक विस्थापन अभिक्रिया वो अभिक्रिया होती है जिसमें एक परमाणू या परमाणू का एक समुहू एक अड़ू में मौजूद एक और परमाणू द्वारा विस्थापित होता है उधार नार्थ आइरन को जब कौपर सल्फेट के विलियन के साथ मिलाया जाता है तो इससे कौपर धादू बनती है टेस्ट्यूब के 10 मिलिलीटर पानी में 0.5 ग्राम सिल्वर नाइटरेट मिलाते हैं टेस्ट्यूब में एक साफ कौपर का तार जोड़ते हैं इसे कुछ तेर तक छोड़ देते हैं सिल्वर की चमकीले क्रिस्टल तामी के तार पर दिखाई देते हैं इसे विलियन का रंग नीला सा हो जाता है जो कौपर नाइटरेट के रूप में होता है इस अभिकरिया में लोधातु को कौपर के साथ मिलाने पर कौपर सल्फ़ेट का विलियन विस्थापित होता है एक टेस्ट ट्यूब में कॉपर सल्फेट विलियन लेते हैं कॉपर सल्फेट विलियन में लोहे की कील डालते हैं और इसे कुछ समय के लिए छोड़ देते हैं कुछ समय के बाद विलियन का नीला रंग, फेट्स और लाल रंग की कॉपर धातू copper sulfate से विस्थापित हो जाती है विस्थापन अभिक्रिया जो होती है विस्थापन अभिक्रियाओं के कुछ अन्ने उधारण है दोई विस्थापन अभिक्रियाएं दोई विस्थापन अभिक्रियाएं वे होती हैं जिनमें दो योगिक आइनों को बदल कर दो नए योगिक बनाते हैं। इन अभिक्रियाओं को पार्टनर एक्सचेंज अभिक्रिया के नाम से भी जानते हैं। ये अभिक्रियाएं आइनिक योगिकों में होती हैं। उधारनार्थ, कॉपर सल्फेट और हाइड्रोजन की अभिक्रिया में सल्फाइड, कॉपर सल्फाइड और सल्फियूरिक एसिट बनते हैं। इस प्रकार कॉपर का पार्टनर पदल कर हाइड्रोजन सल्फाइड में हाइड्रोजन के पार्टनर के रूप में होता है। Barium chloride और sulfuric acid की अभिक्रिया से barium sulfate बनता है जो दुई विस्थापन अभिक्रिया है. निराकरण अभिक्रियाएं भी दुई विस्थापन अभिक्रियाएं होती हैं. Redox अभिक्रियाएं Redox अभिक्रियाएं वे होती हैं जिसमें आक्सी करण और इसकी कमी से एक ही समय में होती हैं. इन अभिक्रियाओं में एक पदार्थ में कमी होती है जबकि अन्ने आक्सीडाइजड होता है. क्रिया कलाब एक चाहन डिश लें और उसमें थोड़ा सा कॉपर पाॉडर लेकर उसे गर्म करें. कॉपर पाॉडर का क्या होता है? कॉपर पाॉडर की सतेह करण बदल कर काला हो जाता है. ऐसा अक्सीजन के कॉपर के साथ मिलने से होता है जो कॉपर अक्साइट के रूप में बनती है यदि हाइडोजन कैस इस गर्म समगरी C-U-O से गुजारते हैं तो सतह पर ब्लेक कोटिंग बदल कर भूरी हो जाती है और फिर से ऐसा होने पर कॉपर प्राप्थ होता है क्यूपरिक ऑक्साइड यानि C-U-O बदल कर कॉपर बन जाता है इस प्रकार क्यूपरिक ऑक्साइड से ऑक्सीजन निकल जाती है आक्सिजन के हटने के बाद से इसकी कमी हो जाती है जिससे क्यूपरिक आक्साइड कौपर के रूप में होता है क्यूपरिक आक्साइड से इस आक्सिजन को हाइडोजन हटाता है इसलिए हाइडोजन कम करने वाला कारक है इस प्रकार आक्सीकरण और कमी एक साथ होते हैं उधारणार्थ सोडियम को जब आक्सीडाइस्ट किया जाता है तो ये बदल कर Na प्लस हो जाता है आक्सीकरण को आक्सीजन या हैडोजन या इलेक्ट्राणों की एक पदार्थ से नुकसान या कमी के लाब के रूप में परिभाशित किया जाता है कमी या हैडोजन या एक पदार्थ से इलेक्ट्राणों का लाब आक्सीजन की कमी के लाब के रूप में परिभाशित किया जाता है जिंक आक्सीडाइस्ट होकर ZN2 प्लस हो जाता है जब जिंक की एक छड़ को कॉपर सलफेट के विलियन में डुबोया जाता है इस अभिक्रिया में जिंक दो इलेक्ट्राण को देता है और ZN2 प्लस हो जाता है इस प्रकार जिंक आक्सीडाइस्ट हो जाता है दूसरी ओर Cu2 में दो इलेक्ट्राणों की कमी हो जाती है जिसे ये ग्रहड करता है और वो Cu हो जाता है आपने देखा होगा कि लोहे के बने पुराने गेट पर लालिमा युक्त भूरे रंग की परत चढ़ जाती है लोही की चीजों में लालिमा युक्त भूरा रंग एक जंग होता है कुछ अन्य सामगरी में भी इसी तरह का जंग लगता है चांदी पर काली परत और कौपर पर हरे रंग की परत भी इसी तरह के उधारण है जंग एक प्रक्रिया है जो धातूँ को धीरे धीरे बहरी हवा, नमी या उनकी सतह के हिसाब से रासाइनिक क्रिया की वजह से होती है विकृत गंदिता अगर एक धातू में अभी क्रिया शील होती है, इसकी सतह पर धीरे धीरे अक्सीजन और पानी यानि नमी की मार पड़ सकती है धातू हवा में मौझूद अक्सीजन और पानी के वाश्प के साथ अभी क्रिया करके योगिक बनाता है इन योगिकों के बनने से धातू की सतह पर असर होता है, इससे धातू की सतह कमजोर हो जाती है धातू की सतह पर योगिकों के बनने से धीरे धीरे उसकी सतह और कमजोर हो जाती है और फिर हवा और पानी की वजह से इसे नुकसान होता है यह प्रक्रिया आगे भी चलती रहती है इस तरह हवा और पानी धीरे धीरे पूरी धातू को ही नश्ट कर देते हैं जब हम खाते समगरी, वसा या तेल को लंबे समय तक रखते हैं तो यह वक्रित कंथी हो जाते हैं और एक समय के बाद इसके दुरगंध और स्वाध बदल जाते हैं ऐसा खाते समगरी के बासी हो जाने की वजह से होता है विक्रित कंथीता वसा युक्त और तेलिये चीजों में हाइडरोलिसिस उपचयन से होता है एंटी ओक्सिडेंट्स को खाते समगरी में अक्सर मिलाया जाता है जिससे विक्रित कंथीता का विकास उसमें ना हो सके प्राकृतिक अन्टी ओक्सिडेंट्स में शामिल है पॉलीफैनौस, एसकोरबीकेजिड, टोकोफेरोल्स, सिंножतेटिक अन्टी ओक्सिडेंट्स है, बटिलेटिट हैडरॉक्सी अनीसोल और बटिलेटिट हैडरॉक्सी टॉल्यूनी, विक्रिद गंधिता को कुछ यह द तक रुका जा सकता है, खादे समगरी को रेफ्रेजडेटर में रखकर, खादे समगरी को सूरी की रोशनी से बचा कर और एर टाइट कंटेनर में, खादे समगरी के पैकिंग में नाइट्रोजन भरकर, नाइट्रोजन कैस खादे समगरी को आक्सी करण से बचाती है और इस तरह उसमें दुर्गंद नहीं आती। होता है। जिसका प्रयोग दीवारों की पुदाई में किया जाता है। कैल्शियम हाइड्रोकसाइड धीरे धीरे हवा से अभिक्रियाद करके कैल्शियम कार्बोनेट की दीवार पर एक पतली परद बना देता है। केल्शियम कार्बनेट इसके बनने के दो तीन दिन बाद दिवार की सफेदी में बेहतर चमक ला देता है। दिल्चस्पी ये है कि संगे मर्मर का रासाइनिक सूत्र भी CACO3 है। सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। रासाइनिक अभी क्रियाएं स्थाई बदलाव करती हैं। प्रतेक रासाइनिक अभी क्रिया एक संतुलित रासाइनिक समीकरण द्वारा दर्शाई जा सकती है। विभिन प्रकार की रासाइनिक अभी क्रियाओं की चर्चा करें। संयोजन अभी क्रियाएं। अपघटन अभी क्रियाएं। विस्थापन अभी क्रियाएं। दुई विस्थापन अभी क्रियाएं। और रेडॉक्स अभी क्रियाएं। झाल झाल